नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 8 नवंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं, पहली जो शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है आपके सामने। हिमाचल कैबिनेट पहली कक्षा के छात्र पंद्रह से तीसरी से सातवीं के विद्यार्थी दस नवंबर से आएँगे स्कूल। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में सोमवार को हुई कैबिनेट बैठक में अहम फैसले लिए गए। तीसरी से सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों की 10 नवंबर से जो है नियमित कक्षाएँ शुरू होंगी। कैबिनेट बैठक में 15 नवंबर से पहली और दूसरी कक्षा के विद्यार्थियों को स्कूल में बुलाने का फैसला लिया गया। आठवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों की नियमित कक्षाएँ जो है पूर्व की तरह जारी रहेंगी। सर्दी, खांसी, बुखार और जुकाम के लक्षण वाले विद्यार्थियों को स्कूलों में नहीं आने की अपील की गई है। कैबिनेट बैठक में जो है परिवहन बसों का परिचालन पहले के 50 प्रतिशत मानदंड की बजाय पूरी क्षमता के साथ करने का निर्णय लिया गया। कैबिनेट ने मंडी जिले में राजकीय माध्यमिक पाठशाला चेत को राजकीय उच्च पाठशाला में स्तरोन्नत करने और इसके सुचारू संचालन के लिए जो है आवश्यक पदों के सृजन का निर्णय जो है लिया। हिमाचल प्रदेश सचिवालय के सामान्य प्रशासन विभाग में सेकंडमेंट आधार पर चालकों के 10 पद भरने का निर्णय लिया गया। इस अवसर पर राज्य में कोविड नाइन्टीन स्थिति और कोरोना वायरस की संभावित तीसरी लहर से निपटने की तैयारियों के संबंध में एक प्रस्तुति भी दी गई। कैबिनेट ने पूर्व में लिए गए निर्णयों के कार्यान्वयन की स्थिति की समीक्षा भी की। कैबिनेट ने हिमाचल कृषि और बागवानी उत्पाद विपणन अधिनियम 2005 की वर्तमान वर्तमान अनुसूची में अधिक मदों को शामिल करने को मंजूरी प्रदान की ताकि प्रदेश में किसानों के हितों में विविध कृषि और संबंध क्षेत्र में संभावित विकास हो सके। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल कैबिनेट 21 नवंबर को होगा जनमंच, दिसंबर में धर्मशाला में शीतकालीन सत्र का फैसला। तो हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित हुई। बैठक में मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल को प्रदेश विधानसभा का शीतकालीन सत्र 10 से 15 दिसंबर 2021 तक जिला कांगड़ा के धर्मशाला में आयोजित करने की सिफारिश करने का निर्णय लिया। इसमें पाँच बैठकें होंगी। अगली न्यूज़ आपके सामने, ड्राफ्ट डीपीआर तैयार, हिमाचल के बरमाणा से लेह रेल लाइन पर बासठ हज़ार करोड़ से बनेंगे पुल सुरंगें। तो बरमाणा से लेह तक चार सौ छिहत्तर किलोमीटर लंबी रेल लाइन के लिए बासठ हज़ार करोड़ की लागत से पुलों और टनलों का निर्माण होगा। इसमें टनलों पर छप्पन हज़ार करोड़, पुलों पर करीब छः हज़ार करोड़ जो है खर्च होंगे। अगली न्यूज़ आपके सामने शिमला से कि दोनों बच्चों को उठाने वाले तेंदुए, तेंदुआ जो है एक ही होने की आशंका आदमखोर घोषित कर मारा जाएगा। तो वन विभाग का कहना है कि आदमखोर घोषित करने से पहले दिशा निर्देशों का पालन करना जरूरी है, इसलिए अगले दो दिनों में तेंदुए की मूवमेंट चेक की जाएगी। जंगल में टीमें भेजी जाएँगी और तेंदुए का मलमूत्र भी देखेंगी कि उसने इन दिनों क्या खाया है। अगली न्यूज़ आपके सामने सुविधा डिपो में अब गूगल पे और क्यूआर कोड से मिलेगा राशन। तो खाद्य नागरिक एवं उपभोक्ता मामले सचिव सी पालरासु ने बताया कि डिपुओं को क्यूआर कोड जारी करने के आदेश कर दिए हैं। तो हिमाचल प्रदेश के राशन कार्ड उपभोक्ताओं को अब जो है गूगल पे और क्यूआर कोड से सस्ता राशन मिलेगा। खाद्य आपूर्ति विभाग की ओर से 50 डिपो में चल रहे सफल प्रयोग के बाद अब सरकार ने सभी 5000 डिपो में इसे लागू करने का फैसला लिया है। अगली न्यूज़ आपके सामने एचपी टेट तीन सौ तीन सौ बानवे परीक्षा केंद्रों पर चौतालीस हजार अभ्यर्थी देंगे शिक्षक पात्रता परीक्षा। अगली न्यूज़ आपके सामने मंडी से कि पूर्व सैनिक ने दिखाई मुस्तैदी, शिकार करने आया तेंदुआ पिंजरे में किया बंद। तो तेंदुआ शिकार करने के लिए मुर्गी खाने में घुसा तो मुर्गियों की आवाज़ें आने लगी। बेअसर राम मौके पर पहुँचा तो तेंदुआ अंदर जो है घुस था, घुसा था, उसने एकदम से मुर्गी खाने को बंद कर दिया। अगली न्यूज़ आपके सामने कुल्लू से कि निजी बस के इंजन में भड़की आग, यात्रियों में अफरा तफरी। तो गनीमत रही कि बस में आग नहीं लगी। निजी बस ऑपरेटर संघ के प्रधान रजत जामवाल ने कहा कि बस का टर्बो टूटने से तेल इंजन पर गिर गया, जिससे धुआँ निकला। तस्वीर आप देख सकते हैं, कुल्लू जिले से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपके सामने सत्तर लाशें बिछाने वाला खूंखार चढ़ा हत्थे, सुंदरनगर के नेहरा में नेहरा में ऐसे मिली बड़ी कामयाबी। तो डेहर से न्यूज़ है कि विकास खंड सुंदरनगर की ग्राम पंचायत पलोहटा के गाँव नेहरा में कई दिनों से घात लगाकर लगभग सत्तर मुर्गियों को डकारने वाले तेंदुओं को पकड़ लिया गया है। सेवानिवृत्त सूबेदार बेअसर बेसर राम उर्फ गोपाल ने कहा कि पिछले कई दिनों से तेंदुआ घात लगाकर मुर्गियों को खाता जा रहा था। अगली न्यूज़ आपके सामने न्यू एजुकेशन पॉलिसी, हिमाचल में शिक्षकों को वरिष्ठता के आधार पर नहीं मिलेगी प्रमोशन। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आने के बाद तेज हुई शैक्षणिक सुधारों की मुहिम में शिक्षकों को अब सिर्फ वरिष्ठता के आधार पर ही पदोन्नति नहीं मिलेगी, बल्कि इसके लिए उनके पढ़ाने और पढ़ने जैसी पहलुओं को भी जांचा जाएगा। यानी अब बगैर पढ़ाए या पढ़े किसी भी शिक्षक के लिए पदोन्नति संभव नहीं होगी।
अगली न्यूज़ आपके सामने, वर्धा में कांग्रेस के प्रशिक्षण कार्यक्रम में हिमाचल से ये करेंगे शिरकत। तो हिमाचल प्रदेश के शिमला से न्यूज़ है कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अनुमोदन के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कुलदीप सिंह राठौर ने महाराष्ट्र के वर्धा में 12 से 15 नवंबर तक जो है अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग लेने के लिए वासु सोनी, विक्रम चौधरी, विद्यासागर चौहान व इंद्रजीत सिंह को नामित किया है। अगली न्यूज़ है आपके सामने, वो के रिहाड़ू राम ने तैयार की कीवी की फसल, तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो कांगड़ा से न्यूज़ है कि धारकंडी का वो क्षेत्र अब ट्राउट मछली के साथ साथ कीवी फल के लिए भी जाना जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज 8 नवंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम 5 बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।